दोस्तो इस हफते में मार्किट में 500 पॉइंट से ज़्यादा की मुवमेंट देखने को मिली हफते के पहले 3 दिन मार्किट में हमें 1% से ज़्यादा की गरावट देखने को मिली लेकिन फ्राइडे के दिन हमें मार्किट में रिकवरी देखने को मिली फ्राइडे के दिन मार्किट 1.65% बुलिश था तो आज किस वीडियो में हम इंडेक्स की अलचल से लेकर टोप सेक्टर्स और टोप स्टोक्स के उपर पूरी डिटेल में बात करेंगे तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहना तो सबसे पहले अगर हम मार्किट की बात करें तो हमें निफ्टी में एक बुलिश केंडल के साथ 0.71% की रिटन देखने को मिली और बैंक निफ्टी पिछले हफ्टे की तरह हैं इस अफ्टे भी पूरी तरह से साइड वेस था अब अगर हम निफ्टी फिफ्टी के उन श्टोक्स की बात करें जिन्होंने इस अफ्टे सबसे ज़्यादा रिटन दी है तो इसमें सबसे पहला नाम आता है टेक मेहंद्रा का जिसमें हमें 52 अफ्टों के ओल्ट टाइम हाई के साथ 5.22% की रिटन देखने को मिली इसके बाद विप्रों में हमें 5.08% की रिटन देखने को मिली इनफोसीज में हमें 4.98% की रिटन देखने को मिली और HCL Technologies में हमें 4.92% की रिटन देखने को मिली अब अगर हम 5050 के उन श्टोक्स की बात करें जिनमें हमें सबसे सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिली तो इसमें सबसे पहला नाम आता है DBS Limited का जिसमें हमें 4.06% की गिरावट देखने को मिली इसके बाद कोल इंडिया में हमें 3.71% की गिरावट देखने को मिली और Dr. Radis Corporate में हमें 3.14% की गिरावट देखने को मिली अब अगर हम sectors की बात करें तो इस अफते में ज़्यादातर sectors ग्रीन में देखने को मिले जैसे IT सेक्टर सबसे ज़्यादा 4.70% ग्रीन में था और OTO सेक्टर 0.99% ग्रीन में था लेकिन इसी बीच मीडिया और फर्मा सेक्टर में हमें गिरावट देखने को मिली मीडिया सेक्टर 2% से ज़्यादा बेरिष्टा और फर्मा सेक्टर 0.46% बेरिष्टा अब अगर हम ओवरॉल मार्किट के उन श्टोक्स की बात करें जिन्होंने इस अफ़ते सबसे ज़्यादा रिटन दी है तो इसमें सबसे पहला नाम आता है C.A.N. एग्रो इंडस्ट्रीज का जिसमें हमें 70% से ज़्यादा की रिटन देखने को मिली इसके बाद विने Oversies में हमें All Time High के साथ 50% से ज़्यादा की रिटन देखने को मिली और ओला Electronics में हमें 45% से ज़्यादा की रिटन देखने को मिली अब अगर हम गलोबली Gold की बात करें तो Gold में हमें 3.13% की रिटन देखने को मिली और silver में हमें 5.67% की return देखने को मिली और dollar में हमें 6.59% की गिरावट देखने को मिली अब अगर हम अगले फते की बात करें तो अगले फते हमें global market में हलचल की वज़े से गिरावट देखने को मिल सकती है लेकिन अगर हमें market में गिरावट देखने को मिलती है तो हमें investment के लिए ready रहेंगे तो यह होप आपको इस वीडियो से कभी कुछ सिखने को मिलाओगा तो फिर मिलेंगे इसी तरह की किसी नए interesting वीडियो के साथ